इटली में स्थित लीनिंग टावर ऑफ पीसा वास्तुशिल्प का एक अद्भुत नमूना है। यह इमारत अपनी नींव से चार डिग्री झुकी हुई है। करीब चौवन मीटर ऊँची पीसा की मीनार झुकने की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। लेकिन आज हम आपको पीसा की मीनार से भी खूबसूरत एक मंदिर के बारे में बताएँगे, जो उत्तर प्रदेश के Varanasi में स्थित है। यह मंदिर Varanasi में मणिकर्णिका घाट के ठीक सामने मौजूद है, जिसे रत्नेश्वर मंदिर के तौर पर जाना जाता है। इस मंदिर की खूबसूरती कुछ ऐसी है कि खुद पीएम नरेंद्र मोदी भी इसे लेकर ट्वीट करने से खुद को नहीं रोक पाए। चौरासी घाटों पर यह मंदिर बाकी सभी मंदिरों से पूरी तरह से अलग है। इसकी खासियत यह है कि लगभग 400 सालों से 9 डिग्री के एंगल पर झुका हुआ यह मंदिर आज तक ज्यों का त्यों खड़ा हुआ है, जबकि यह मंदिर गंगा नदी की तलहटी पर बना हुआ है। रत्नेश्वर मंदिर अपने नींव से 9 डिग्री झुका है और इसकी ऊंचाई तेरह दशमलव एक चार मीटर है। इस मंदिर की वास्तुकला बेहद अलौकिक है। सैकड़ों सालों से यह मंदिर एक ओर झुका हुआ है। इस मंदिर को लेकर कई तरह की दंत कथाएँ प्रचलित हैं, लेकिन आज भी यह रहस्य का विषय है कि पत्थरों से बना यह वजनी मंदिर टेढ़ा होकर भी सैकड़ों सालों से कैसे खड़ा है। Varanasi में गंगा घाट पर जहाँ सारे मंदिर ऊपर की ओर बने हैं, तो वहीं रत्नेश्वर मंदिर मणिकर्णिका घाट के नीचे बना है। घाट के नीचे होने के कारण यह मंदिर साल के छः महीनों से भी अधिक समय तक गंगा नदी के पानी में डूबा रहता है। बाढ़ की स्थिति में नदी का पानी मंदिर के शिखर तक पहुँच जाता है। स्थानीय पुजारियों के मुताबिक इस मंदिर में केवल दो तीन महीने ही पूजा पाठ हो पाती है। स्थानीय लोगों के मुताबिक Varanasi में कई मंदिरों और कुंडों का निर्माण महारानी अहिल्याबाई होलकर ने करवाया था। उनके शासनकाल में उनकी दासी रत्नाबाई ने मणिकर्णिका घाट के सामने शिव मंदिर बनवाने की इच्छा जताई और इस मंदिर का निर्माण करवाया। उस दासी के नाम पर ही इस मंदिर का नाम रत्नेश्वर पड़ा। रत्नेश्वर मंदिर को लेकर कुछ दंत कथाएँ भी प्रचलित हैं। स्थानीय लोग इसे काशी करवट कहते हैं, वहीं कुछ लोग इसे मातृ ऋण मंदिर बताते हैं। किसी ने अपनी माँ के ऋण से वो ऋण होने के लिए इस मंदिर का निर्माण कराया, लेकिन यह मंदिर टेढ़ा हो गया। ऐसे में कहा गया है कि माँ के ऋण से ऋण होना संभव नहीं और माँ के ऋण को कभी चुकाया नहीं जा सकता। आप सभी का हार्दिक धन्यवाद मित्रों। मिलती हूँ इसी तरह की रोचक जानकारी लेकर अगले वीडियो में। हर हर महादेव।